अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to food with Nimra channel. तो आज मैं आप सबके साथ ज़बरदस्त क्रिस्पी और आसान से नए अंदाज में Aloo chicken के cutlets की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये जितने सिंपल और आसान है ना, उतने ही मज़ेदार हैं। चंद चीज़ों से आप लोग मज़ेदार क्रिस्पी से कटलेट्स घर में बना सकते हैं और ये एक ना डिफरेंट सी रेसिपी है, तो ज़रूर आप लोगों को पसंद आने वाली है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो अब अपनी रेसिपी को जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के। कटलेट्स बनाने के लिए हम लोगों ने यहाँ पे आधा किलो के करीब आलू लिए हैं और इनको मैंने सिंपल पानी में बॉयल कर लिया है। जब ये बॉयल हो जाएंगे तो इसका आप लोगों ने छिलका रिमूव कर देना है और आलू की क्वांटिटी को आप लोग अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये आधा किलो आलू से इतने सारे कटलेट्स बनेंगे ना, दिल खोल के खाइएगा आप लोग। तो अब बस आप लोगों ने आलू को अच्छे से मैश कर लेना है। मैशर ना हो तो फिर आप लोग इसको ग्रेट भी कर सकते हैं। हल्का हल्का ना आलू का दाना छोड़ दीजिएगा, वो अच्छा लगता है इसमें। अब इसमें हम लोगों ने सिर्फ दो स्पाइसेस ऐड करने हैं, नमक और काली मिर्च का पाउडर। हाफ हाफ टी स्पून हम लोगों ने ऐड कर देना है। इसके अलावा हम लोग इसमें कुछ भी ऐड नहीं करेंगे स्पाइसेस में, तो इसको आप लोग अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। एक अदद हम लोगों ने बारीक कट के हरी मिर्च को ऐड कर देना है। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो ये स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा हम लोगों ने धनिया भी ऐड कर देना है, तकरीबन to to three table spoon के करीब बारीक कट करके। इसका ना फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है। ये वन कप बॉयल्ड चिकन ऐड करेंगे। चिकन को सिंपल मैंने पानी में डाल के अच्छे से बॉयल कर लिया, तो थोड़ा सा नमक डाल के और कुछ भी ऐड नहीं किया था। जब चिकन आपका अच्छे से बॉयल हो जाए तो फिर आप लोगों ने इसके रेशे कर लेने हैं, लेकिन रेशा आप लोग ने बिल्कुल बारीक नहीं करने, मोटे मोटे रखिएगा ताकि ना वो जब खाएँ तो उसका टेस्ट आए और ना एक एक बाइट आनी चाहिए चिकन की भी। अच्छे से बस तमाम चीज़ों को आप लोगों ने डाल के मिक्स कर लेना है और सिंपल से हमारी कटलेट्स रेडी हो जाएंगे। तमाम चीज़ें अच्छे से मिक्स करने के बाद हम लोगों ने हाथों को ऑयल से ग्रीस कर लेना है और थोड़ा सा मिक्सचर लेके हम लोगों ने इसकी बॉल बना लेनी है और फिर इसको सिलेंडर शेप दे देना है। आप लोग इसको ना कबाब में भी बना सकते हैं, यानी कि कबाब की शेप दे लीजिए, या फिर आप लोग ना इसको बॉल्स में भी बना सकते हैं। मैंने Aloo chicken के cutlets को सिलेंडर शेप में बनाया है, आप लोग जैसे चाहें आप लोग उसको शेप दे सकते हैं। इस तरीके से आप लोगों ने तमाम कटलेट्स की शेप दे देनी है और आधा किलो आलू में ना काफ़ी सारे कटलेट्स बन जाते हैं। अब इसकी हम लोगों ने क्रिस्पी सी कोटिंग करनी है, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे दो अदद अंडे लिए हैं और इनको मैं अच्छे से ना फेंट लेती हूँ। अब कटलेट्स को हम लोगों ने सबसे पहले ना अंडे में डिप करना है। अच्छे से अंडे में डिप करने के बाद आप लोगों ने इसकी ब्रेड क्रम्स में कोटिंग करनी है और ये होममेड ब्रेड क्रम्स हैं, इसकी रेसिपी मैं पहले ही आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, अगर नहीं देखी तो आप लोग चेक कर लीजिएगा चैनल पर। आप लोग बस सर्च कर सकते हैं यूट्यूब पर bread crumbs recipe by food with Nimra, आप लोग चेक कर सकते हैं। ज़बरदस्त सी कोटिंग यहाँ पे हो चुकी है। इस तरीके से ही हम लोगों ने तमाम कटलेट्स की कोटिंग कर लेनी है। इस स्टेज पे आप लोग कटलेट्स को फ्रीज भी करके रख सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं किसी भी एयर टाइट कंटेनर या फिर जिपलॉक बैग में। कटलेट्स की मैंने एक अंडे से कोटिंग कर दी है और एक अंडा यहाँ पे बच चुका है। अब इसकी हम लोगों ने ना दोबारा कोटिंग करनी है, लेकिन अब हम कोटिंग करेंगे और डायरेक्ट फ्राई करेंगे, तो बहुत ही ज़बरदस्त से ना हमारी न्यू स्टाइल के कटलेट्स रेडी हो जाएंगे।
वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं या फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो जल्दी से चैनल को Subscribe कर लीजिए और साथ ही bell icon को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि आप लोगों को मज़ेदार और न्यू न्यू recipes की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और आप लोग मुझे Instagrram पे Food with Nimra के नेम से फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे भी पिक्चर वीडियोस टैग कर सकते हैं।
Instagrram पर मैं एक्टिव हूँ तो आप लोग वहाँ पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। और आप लोगों ने मेरे चैनल को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के व्हाट्सएप ग्रुप में जल्दी जल्दी से शेयर करना है ताकि वो लोग भी मुझे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। और आप लोगों ने वीडियो को लाइक कर देना है। अब अपनी वीडियो को कंटिन्यू करते हैं।
अब कटलेट्स को फ्राई कर लेते हैं तो एक पैन में हस्ब ज़रूरत ऑयल को हम लोगों ने ऐड करके हल्का सा गर्म कर लेना है। अब कटलेट्स को हम लोगों ने अंडे में डिप करते रहना है और एक एक करके इसमें ऐड करते रहना है। आप लोगों ने अभी चम्मच वगैरह कुछ भी नहीं चलाना, पहले तमाम आप लोगों ने ऐड कर देनी है और इनको सेट होने देना है ताकि अंडे की जो कोटिंग है वो ख़राब ना हो जाए। इतने ज़बरदस्त और मज़ेदार बनते ना ये वाले कटलेट्स, तो भाई जल्दी ट्राई कीजिएगा और मुझे कॉमेंट्स में बताइएगा। जब एक साइड अंडे की अच्छे से ना सेट हो जाएगी तो हम लोगों ने इसकी साइड चेंज कर देनी है और हम लोगों ने इसकी सिर्फ कोटिंग को ही फ्राई करना है, इसको क्रिस्पी कर लेना है क्योंकि अंदर से तमाम चीज़ें हमारी कुक हैं। तो तकरीबन इसको तीन से चार मिनट लगेंगे मीडियम फ्लेम पे फ्राई होने में। जब गोल्डन ब्राउन सा कलर आ जाए और ये क्रिस्पी क्रिस्पी से हो जाए तो हम लोग इनको जल्दी से सर्व कर लेते हैं, इनको ऑयल से निकाल लेते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह से हमारे कटलेट्स यहाँ पे रेडी हो चुके हैं और इसका आप ज़रा क्लोजअप भी चेक कर लीजिए। ऊपर से ज़बरदस्त ये क्रिस्पी क्रिस्पी से लग रहे हैं ना और अंदर से सॉफ्ट सॉफ्ट से होंगे। अब मैं इसको ना आपको एक कट करके भी दिखा देती हूँ कितने ज़बरदस्त लग रहे हैं ये कटलेट्स ना बच्चों और बड़ों को तो बहुत ही पसंद आने वाले हैं, तो ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। और यहाँ तक वीडियो वॉच करिए तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और कमेंट्स कर दीजिए। और अगर आप लोगों को कोई भी रेसिपी सीखनी हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और bell icon को प्रेस करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे हर recipes और वीडियोज़ की। तो नेक्स्ट रेसिपी या वीडियो में मिलते हैं, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।